आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम Manoj Pandey और आप देख रहे हैं EvHindi। दोस्तों, हॉप कंपनी की तरफ से उनके best selling scooter Hop Leo का high speed variant लॉन्च कर दिया गया है, जिसकी कीमत एक लाख से नीचे बताई जा रही है। इस ElectricScooter में 2.1 किलोवाट आवर के बैटरी पैक का यूज़ किया गया है, जिसे आप 0 टू 80% 2 आवर 50 मिनट में चार्ज कर सकते हैं 850 वॉट के चार्जर की मदद से। जिसके बाद आपको इस ElectricScooter में 120 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। इस ElectricScooter में BLDC hub motor का इस्तेमाल किया गया है, जिसमें आपको पीक पावर 2200 वॉट की मिलेगी और मैक्सिमम टॉर्क 90 न्यूटन मीटर का मिलेगा। इस ElectricScooter की ग्रेडेबिलिटी है दोस्तों 12 डिग्रीज, यानी कि 12 डिग्री की चढ़ाई पर आप इस ElectricScooter को आसानी से ले जा सकते हैं और लोडिंग कैपेसिटी रहेगी इस ElectricScooter की 160 किलोग्राम। इस ElectricScooter का ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों 160 mm। इस ElectricScooter में सामने की तरफ आपको टेलीस्कोपिक और रेयर साइड में हाइड्रोलिक स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन देखने को मिलेंगे और इसी के साथ इस ElectricScooter में आपको सामने की तरफ फ्रंट में और रेयर टायर में दोनों में ही CBS डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है। ये ElectricScooter कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आता है। इस ElectricScooter में 90 बाई 90 10 इंच के टायर साइज आपको देखने को मिलेगा फ्रंट और रेयर में। इस ElectricScooter में दोस्तों ब्लैक, वाइट, ग्रे, ब्लू और रेड ये कलर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। हालांकि इस ElectricScooter का एक्स शोरूम प्राइस अभी कंपनी की तरफ से रिवील नहीं किया गया है। आपको क्या लगता है 120 किलोमीटर की रेंज वाला ये ElectricScooter किस प्राइस रेंज में हॉप लॉन्च करेगा और आपको क्या लगता है इन स्पेसिफिकेशंस के साथ ये ElectricScooter इंडियन मार्केट में, इंडियन रोड्स में फ्लॉप होगा या हिट? आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे अब एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।